Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के हमारे इस वीडियो में हम आप लोगों को छत्तीसगढ़ प्रदेश में संचालित मुख्यमंत्री सुपोषण योजना के संबंध में पूरी जानकारी प्रदान करने वाले हैं, जो कि आगामी महिला सुपरवाइजर भर्ती परीक्षा 2023 के दृष्टिकोण से अत्यंत ही महत्वपूर्ण हो सकता है। तो इससे संबंधित पूरी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। तो चलिए देर न करते हुए आज का यह इम्पोर्टेंट वीडियो शुरू करते हैं। सर्वप्रथम योजना परिचय के बारे में बात करें तो छत्तीसगढ़ राज्य में छः वर्ष से कम आयु के बच्चों में व्याप्त कुपोषण एवं एनीमिया तथा पंद्रह से उनचास वर्ष आयु वर्ग की महिलाओं में व्याप्त एनीमिया एक चुनौती है, जिसे जड़ से समाप्त करने का निर्णय छत्तीसगढ़ शासन द्वारा लिया गया है। छत्तीसगढ़ राज्य में N F H S four के सर्वे रिपोर्ट के अनुसार पाँच वर्ष से कम आयु वर्ग के लगभग सैंतीस दशमलव सात प्रतिशत बच्चे कुपोषण एवं पंद्रह से उनचास आयु वर्ग के सैंतालीस प्रतिशत महिलाएं एनीमिया से पीड़ित हैं। अतः शासन के द्वारा बच्चों एवं महिलाओं में व्याप्त एनीमिया की समस्या को समाप्त करने के लिए इस योजना का क्रियान्वयन किया जा रहा है। वहीं योजना प्रारंभ के बारे में बात करें तो मुख्यमंत्री सुपोषण योजना का प्रारंभ जो है एक अभियान के रूप में प्रारंभ किया गया था। बच्चों एवं महिलाओं के पोषण स्तर में सकारात्मक सुधार हेतु आदिवासी बाहुल्य दंतेवाड़ा जिले में माननीय मुख्यमंत्री जी की मंशानुसार सुपोषित दंतेवाड़ा अभियान दिनांक 24 जून 2019 में प्रारंभ किया गया। अभियान की सफलता को देखते हुए प्रदेश के अन्य जिलों में भी गांधी जी के 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर 2019 से मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान प्रारंभ किया गया। जैसे कि मैंने कहा कि इस योजना का जो प्रारंभ है वह अभियान के रूप में किया गया, तो सर्वप्रथम दंतेवाड़ा में सुपोषित दंतेवाड़ा अभियान के नाम से इस अभियान का प्रारंभ 24 जून 2019 को किया गया, जिसकी सफलता को देखते हुए प्रदेश के अन्य जिलों में गांधी जी के 150वीं जयंती के अवसर पर 2 अक्टूबर 2019 से मुख्यमंत्री सुपोषण अभियान प्रारंभ कर दिया गया। प्रारंभ में इस अभियान को तीन वर्ष के लिए चलाए जाने का निर्णय लिया गया था। वर्तमान में इसे योजना के रूप में क्रियान्वित किया जा रहा है। मुख्यमंत्री सुपोषण योजना के उद्देश्य के बारे में बात करें तो योजना का प्रमुख उद्देश्य छः वर्ष आयु तक के बच्चे में कुपोषण एवं एनीमिया तथा पंद्रह से उनचास आयु वर्ग की महिलाओं को एनीमिया से मुक्त करना इसका प्रमुख उद्देश्य है।
योजना अंतर्गत प्रदेश के लगभग एक से पचासी लाख हितग्राहियों को गर्म भोजन एवं तीन से तिरपन लाख हितग्राहियों को अतिरिक्त पोषण आहार के रूप में अंडा, चिकी, लड्डू, मूंगफली, दलिया आदि प्रदान किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त एनीमिक बच्चे एवं महिलाओं के आईएफए अथवा सिरप, कृमिनाशक दवा एवं व्यवहार तथा खान पान में सकारात्मक परिवर्तन के लिए परामर्श सेवाएं भी दी जा रही है। योजना अंतर्गत मुख्यमंत्री सुपोषण निधि। इस योजना की मुख्य बात यह है, योजना का क्रियान्वयन जन सहयोग एवं सहभागिता से किया जा रहा है। इस योजना के क्रियान्वयन में होने वाले व्यय की प्रतिपूर्ति जिला स्तर पर उपलब्ध खनिज न्यास निधि एवं सी एस आर मद तथा जन सहयोग से प्राप्त धनराशि से किया जा रहा है। इसके लिए मुख्यमंत्री सुपोषण निधि का गठन भी किया गया है। जिले की परिस्थिति एवं आवश्यकता अनुरूप योजना के संचालन के लिए जिला स्तर पर कार्य योजना एवं रणनीति तैयार कर क्रियान्वयन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री सुपोषण योजना के अंतर्गत हुए लाभ के बारे में यदि बात करें तो योजना अंतर्गत प्रदेश में योजना प्रारंभ से माह नवंबर 2022 की स्थिति में छः माह से छः वर्ष आयु वर्ग के दो लाख साठ हज़ार से अधिक बच्चे कुपोषण से मुक्त हुए हैं। पोषण आहार के रूप में गर्म पका हुआ भोजन, अंडा, लड्डू, मूंगफली, दलिया आदि प्रदान किया जा रहा है। ये तो था छत्तीसगढ़ प्रदेश में संचालित मुख्यमंत्री सुपोषण योजना के संबंध में विस्तृत जानकारी। आशा करता हूँ आप लोगों को यह वीडियो पसंद आएगा। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।